वेलकम दोस्तों, कर्मचारियों से जुड़े 10 बड़े महत्वपूर्ण अपडेट हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो को आप पूरा ध्यान से आखिर तक ज़रूर देखते रहिएगा। अगर आप ऐसी काम की ताज़ा खबरों के लेटेस्ट अपडेट्स हर रोज देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज की पहली बड़ी खबर है। सरकारी कर्मचारियों की पेंशन को लेकर हाईकोर्ट ने एक बड़ा फैसला सुनाया है और बताया कि कैसे होगी इसकी गणना। दरअसल हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने अस्थायी से स्थायी हुए सरकारी कर्मचारियों के पक्ष में एक बड़ा फैसला देते हुए कहा कि ऐसे कर्मचारियों का गैर नियमित सेवा काल भी पेंशन का आकलन करते समय उनके कुल कार्यकाल में जोड़ा जाएगा। यानी ऐसे कर्मचारी का जो अस्थायी से स्थायी हुए हैं, ऐसे सरकारी कर्मचारियों के पक्ष में यह बड़ा फैसला सुनाया है और उनका जो गैर नियमित सेवा काल था, वो भी पेंशन का आकलन करते समय उनके कुल कार्यकाल में जोड़ा जाएगा। इसके अलावा दूसरी बड़ी अपडेट खबर आ रही है, West Bengal यानी पश्चिम बंगाल से जुड़ा अपडेट है। डीए की मांग को लेकर कर्मचारियों ने दो दिन काम बंद करने का आह्वान किया। सरकार ने चेतावनी भी दी है। राज्य सरकार के अठारह कर्मचारी संघों वाले संग्रामी जूठो मंच ने काम बंद करने का आह्वान किया है और डीए को पर्याप्त रूप से बढ़ाए जाने और केंद्र और राज्य के डीए के बीच की खाई को पाटने तक आंदोलन के रास्ते से नहीं हटने का संकल्प लिया है। और इसी बीच पश्चिम बंगाल सरकार ने शनिवार को कहा कि 20 और 21 फरवरी को किसी भी कर्मचारी को आकस्मिक या कोई भी अन्य अवकाश नहीं दिया जाएगा। दरअसल 20 और 21 फरवरी को दो दिवसीय काम बंद करने का आह्वान किया गया था। विशेष परिस्थिति में ही छुट्टी मिलेगी, बाकी छुट्टी नहीं होगी। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, तीसरा बड़ा अपडेट आ रहा है उत्तराखंड को लेकर। उत्तराखंड के सरकारी कर्मचारियों को एरियर मिलेगा, शासन ने आदेश जारी कर दिया है। वन विकास निगम के 2002 में नियमित हुए कर्मचारियों को उन्नीस सौ इक्यानवे से ही सेवा का लाभ मिलेगा। शासन ने इसका आदेश भी जारी कर दिया है। इससे करीब 1700 कर्मचारियों को सीधा फ़ायदा मिलेगा और इसमें रिटायर हो चुके कर्मचारी भी शामिल हैं, जिन्हें वेतन वृद्धि, ग्रेच्युटी, नकदीकरण और अन्य भत्तों का एरियर भी मिलेगा। चौथा बड़ा अपडेट आ रहा है, Seventh Pay commission से जुड़े अपडेट भी जानेंगे। केंद्रीय कर्मचारियों को तोहफा देने की तैयारी में सरकार जल्दी बड़ा ऐलान हो सकता है। होली का बड़ा तोहफा मिल सकता है, सरकारी कर्मचारियों को डबल खुशखबरी मिल सकती है, एक साथ अकाउंट में मोटी रकम आएगी। दरअसल केंद्रीय कर्मचारियों को मोदी सरकार जल्दी बड़ा तोहफा दे सकती है। कहा जा रहा है कि सरकार कर्मचारियों के डीए पर बड़ा फैसला ले सकती है। सरकार ने इससे पहले डीए में चार प्रतिशत का इजाफा किया था, लेकिन केंद्रीय कर्मचारियों से जुड़ा इस वक्त का ये अपडेट फ़िलहाल मीडिया में काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में है। खबर है कि सरकार आने वाले पंद्रह दिनों में केंद्रीय कर्मचारियों के महँगाई भत्ते यानी डीए पर बड़ा फैसला ले सकती है। कर्मचारी डीए में बढ़ोतरी का इंतज़ार कर रहे हैं और ऐसा कहा जा रहा है, माना जा रहा है कि एक मार्च को होने वाली कैबिनेट की बैठक में सरकार डीए में बढ़ोतरी का फैसला ले सकती है। हालाँकि आपको बता दें, अभी तक इस पर किसी भी तरह का कोई आधिकारिक बयान सामने नहीं आया है, लेकिन अगर सरकार डीए में इजाफा का ऐलान करती है तो कर्मचारियों को जनवरी और फरवरी का एरियर भी मिलेगा और लाखों कर्मचारियों को इससे फ़ायदा मिलेगा। केंद्रीय कर्मचारियों से जुड़ा अपडेट है। साथ ही दोस्तों, अपडेट खबर आ रही है पीएफ को लेकर। करोड़ों पीएफ खाताधारकों के लिए ज़रूरी खबर है। ईपीएफओ ने अनिवार्य किया है ज़रूरी नियम। अगर आप भी ईपीएफ होल्डर हैं तो ज़रूर ध्यान दीजिएगा, छह करोड़ नौकरी पेशा लोगों के लिए ज़रूरी अपडेट है। कर्मचारी भविष्य निधि के साथ आधार को जोड़ना अनिवार्य है। अगर आपने ये गलती की हुई है तो इसे जल्द सुधार लें। कोई भी खाताधारक सोशल मीडिया पर अपने अकाउंट से जुड़ी जानकारी भूल कर भी शेयर ना करें। अकाउंट होल्डर्स बड़ी धोखाधड़ी के शिकार भी हो सकते हैं, ऐसा भी अलर्ट है। ईपीएफओ ने कहा है कि ईपीएफओ अपने सदस्य से कभी भी Aadhaar card, PAN, UAN number, bank detail आदि की जानकारियाँ नहीं माँगता है। और यदि आपको कोई भी फोन या सोशल मीडिया पर इस तरह की कोई जानकारी मांगता है तो आपको सावधान रहना चाहिए। इस तरह की जानकारियों को बिल्कुल भी लीक ना करें। वही दोस्तों, अपडेट खबर आ रही है कर्नाटक को लेकर। होली से पहले इस राज्य के कर्मचारियों को बड़ी खुशखबर मिल सकती है। जल्दी लागू होगा सातवां वेतन आयोग। अब कर्नाटक सरकार अपने कर्मचारियों को होली से पहले शानदार तोहफा देने जा रही है। कर्नाटक में सातवें वेतन आयोग को लागू करने की योजना बनाई जा रही है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने कहा कि उनकी सरकार ने सातवें वेतन आयोग के लिए बजट निर्धारित कर चुकी है। छह हजार करोड़ रुपए बजट में निर्धारित किए गए हैं, यानी कि नए वित्तीय वर्ष से इसे लागू किया जा सकता है। साथ ही अपडेट खबर, सरकारी कर्मचारी चलाएंगे शराब के ठेके, नीलामी में नहीं उठने वाली दुकानों पर लगेगी ड्यूटी। पंद्रह हजार करोड़ के रेवेन्यू का टारगेट है। राजस्थान से जुड़ी एक बड़ी खबर है। राजस्थान में अगले फाइनेंशियल ईयर दो हजार तेईस चौबीस से शराब के ठेके सरकारी कर्मचारी चलाएंगे। नीलामी में जिन ठेकों को कोई भी नहीं खरीदेगा उनको राजस्थान सरकार tourism development corporation, Ganganagar sugar mill और Rajasthan state beverages corporation limited को चलाने के लिए दी जाएगी। इन विभागों के अधिकारी और कर्मचारी शराब के ठेकों का संचालन करेंगे ताकि राज्य सरकार को रेवेन्यू मिल सके। राजस्थान में आबकारी विभाग हर साल सात हजार छह सौ पैंसठ दुकानों के लाइसेंस जारी करता है। इनमें से जो दुकान संचालक अगले साल के लिए लाइसेंस रिन्यू करवाना चाहेंगे उसका लाइसेंस रिन्यू कर दिया जाएगा और जो रिन्यू नहीं करवाएंगे उस दुकानों को नीलाम किया जाएगा। तीन चरणों में इन दुकानों की नीलामी होगी जो तेरह मार्च से शुरू होगी और दूसरे चरण की नीलामी बीस मार्च को, जबकि तीसरे और आखिरी चरण की नीलामी सत्ताईस मार्च को होगी। राजस्थान से जुड़ा यह बड़ा अपडेट है। वहीं बड़ी खबर उत्तर प्रदेश को लेकर आई है। संविदा कर्मचारियों को सातवें वेतनमान का तोहफा, सतहत्तर हजार रुपए तक होगी सैलरी। योगी आदित्यनाथ सरकार ने प्रदेश के संविदा कर्मचारियों को सातवें वेतनमान की सौगात दी है। सरकार के इस फैसले के बाद इससे जुड़े इक्कीस सौ पचास कर्मचारियों और चिकित्सकों को लाभ मिलेगा। वही दोस्तों, अगली बड़ी अपडेट खबर उत्तर प्रदेश को लेकर ही है। योगी आदित्यनाथ सरकार का शिक्षा मित्रों को लेकर बड़ा फैसला, रिटायरमेंट की उम्र तय हो गई है, आदेश भी जारी हो गए हैं। उत्तर प्रदेश में अब शिक्षा मित्र भी सामान्य शिक्षकों की तरह साठ साल की उम्र में रिटायर हो जाएंगे और इसके बाद वह स्कूलों में बच्चों को नहीं पढ़ा सकेंगे। योगी आदित्यनाथ सरकार उनका अनुबंध नहीं बढ़ाएगी, यानी सूबे में योगी आदित्यनाथ सरकार ने प्रदेश के प्राइमरी स्कूलों में कार्यरत शिक्षा मित्रों को लेकर यह बड़ा फैसला लिया है। सरकार ने शिक्षकों की तरह ही शिक्षा मित्रों की भी रिटायरमेंट की उम्र तय कर दी है। सामान्य शिक्षकों की तरह शिक्षा मित्र भी साठ साल की उम्र में रिटायर हो जाएंगे। वहीं नेक्स्ट अपडेट खबर राजस्थान को लेकर आई है। तीस हजार सफाई कर्मचारियों की भर्ती होगी। सीएम ने बजट में इस तरह की ये बड़ी घोषणा की है। इसके अलावा सीएम ने चिरंजीवी योजना का दायरा भी बढ़ाया है। लाभार्थियों को दस लाख के बजाय पच्चीस लाख का फ्री ट्रीटमेंट मिलेगा। वहीं हरियाणा से जुड़ा अपडेट आ रहा है। हरियाणा सरकार ने अस्पताल के कर्मचारियों के लिए जींस, स्कर्ट और मेकअप और फंकी हेयर स्टाइल पर प्रतिबंध लगा दिया है। हरियाणा सरकार के अस्पतालों में चिकित्सा और अन्य कर्मचारियों के लिए मेकअप, फंकी हेयर स्टाइल और लंबे नाखूनों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। वहीं टी शर्ट, डेनिम और स्कर्ट भी इसमें शामिल है, क्योंकि राज्य स्वास्थ्य पेशेवरों के लिए एक ड्रेस कोड लागू करने जा रहा है। हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने अभी गए शुक्रवार को कहा कि राज्य सरकार द्वारा तैयार किया जा रहा ड्रेस कोड अंतिम चरण में है। वहीं हरियाणा सरकार का एक और बड़ा फैसला है, एससी कर्मचारियों को मिलेगा प्रमोशन में आरक्षण। सीएम खट्टर ने बड़ा ऐलान किया है। हरियाणा में अनुसूचित जाति यानी एससी के सरकारी कर्मचारियों को पदोन्नति में आरक्षण मिलेगा। इसके लिए सरकार तीन महीने में कोटा फिक्स करेगी। अभी हाल ही में संत रविदास जी की छह सौ छियालीसवीं जयंती के उपलक्ष्य में जींद के नरवाना में आयोजित एक राज्य स्तरीय समारोह में मुख्यमंत्री जी ने इस तरह की घोषणा की थी। वहीं हरियाणा से जुड़ा एक और अपडेट है। पुलिस में चार हजार पांच सौ नए पद सृजित होंगे। पदोन्नति का रास्ता साफ हो गया। प्रस्ताव को मुख्यमंत्री जी ने मंजूरी दे दी है। हरियाणा पुलिस में वर्षों से पदोन्नति की बाट जो रहे हजारों कर्मचारियों के लिए राहत भरा अपडेट आया है। वही दोस्तों, बड़ा अपडेट आ रहा है राजस्थान को लेकर। सीएम अशोक गहलोत ने प्रदेश में एक लाख नई भर्तियों की घोषणा की है और ये भर्तियां पहले से घोषित भर्तियों से अलग होगी। उन्होंने बजट बहस के जवाब में कहा कि सभी विभागों के खाली पद बढ़ने के लिए ये भर्तियां होगी। इसके अलावा कई घोषणाएं भी और सीएम गहलोत ने की हैं। वहीं राजस्थान में रोडवेज कर्मचारियों को राज्य कर्मचारी का दर्जा देने की मांग भी उठाई जा रही है। खाचरियावास और ब्रजेंद्र ने आश्वासन भी दिया है। यानी राजस्थान रोडवेज कर्मचारियों ने चुनावी बजट से पहले एक बार फिर धरना देकर रोडवेज कर्मचारियों को राज्य सरकार के कर्मचारी का दर्जा देने की मांग सीएम गहलोत सरकार से की है। धरने पर पहुंचे मंत्री खाचरियावास ने रोडवेज कर्मचारियों को आश्वासन देकर कहा कि मुख्यमंत्री जी को फिर से मांग याद दिलाई जाएगी। वहीं अपडेट खबर है, आचरण नियम उल्लंघन, सरकारी कर्मचारियों को सोशल मीडिया प्रतिक्रियाओं के लिए चेतावनी। सिक्किम राज्य से जुड़ा अपडेट आ रहा है। सिक्किम सरकार ने शुक्रवार को सर्कुलर जारी कर चेतावनी दी है कि सरकारी कर्मचारियों द्वारा सरकार की नीतियों और कार्यों पर प्रतिक्रिया सोशल मीडिया पर पोस्ट करना आचरण नियमों का उल्लंघन है। अभी हाल ही में राज्य सरकार के संज्ञान में यह आया है कि विभिन्न कर्मचारी विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से सरकार की नीतियों और कार्यों पर प्रतिक्रिया पोस्ट कर रहे हैं। ये सिक्किम सरकार के कर्मचारियों के आचरण नियम उन्नीस सौ इक्यासी का उल्लंघन है। डीओपी परिपत्र में कहा गया कि राज्य सरकार बहुत चिंतित है और इस मामले को बहुत ही गंभीरता से देख रही है। तो ये दोस्तों दस बड़े महत्वपूर्ण अपडेट, नए नियम, बड़े बदलाव और अपडेट जानकारियां थी। उम्मीद करते हैं कि आपको ये जानकारियां जरूर मिल गई होगी। ऐसी ही ताजा खबरों के लेटेस्ट और ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के लिए आप my smart guide YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।